मुझे समझाने की कोई जरुरूत नहीं चुनाओ है चुनाओ है मैं आपको दो तीन चीज़े कहना चाहता हूँ आपके सामने सबसे बड़ी समस्या बेरोजगारी की है आपके लोग यहां से क्लाइन करते हैं बाकी प्रदेशों में जाते हैं और आपकी दूसरी मुश्किल दूसरी कठिनाई, महंगाई महंगाई के बारे में दो चीज़ें कहना चाहता हूँ महंगाई क्यूं है देखिए इंटरनाशनल मार्केट में पेट्रोल तेल के दाम नीचे गिरते जा रहे हैं हिंदुस्तान में दुनिया में सबसे ज़्यादा टैक्स पेट्रोल पे हिंदुस्तान में दस लाख करोर रुपे नरेंद्र मोधी जी ने आपसे छीन कर आपसे छीन कर हिंदुस्तान के सबसे बड़े अरब पतियों का करदा माग तिया है रोज आप याद रखिए आज जवाब जाएंगे स्कूटर में गाड़ी में पेट्रोल भरेंगे तो आप याद रखना जो आपके जेब में से पैसा निकल रहा है वो हिंदुस्तान के सबसे बड़े अरब पतियों के जेब में सीधा जा रहा है क्यों जा रहा है क्योंकि वो दो-तीन अरब पति नरेंद्र मोदी जी की मार्केटिंग करते हैं आपके जेब में से पैसा निकलता है पेट्रोल पंप में सीधा वो पेट्रोल पंप से इनके जेब में जाता है और ये नरेंदर मोदी जी की मार्केटिंग नरेंदर मोदी जी के लिए करते हैं आपने देखा होगा आपने देखा होगा गंगा में बहुत लोगों ने असनान किया मगर ऐसा लगता है कि इतिहास में सिरफ एक व्यक्ति ने गंगा में असनान किया है वो नरेंद्रमोदी और किसी ने नहीं किया पसे एक व्यक्ति और कोई गंगा में असनान नहीं करता वहाँ पे वहाँ पे भाईया योगी जी योगी जी को परमिशन नहीं दी बाकी को छड़ो राजनाथ सिंग जी योगी ना आप लोग परे हो जाओ इस साइट खड़े हो जाओ नरेंद्र मोदी जी स्वयम एक हिंदुस्तानी है जो गंगा में असनान कर सकता है चलिए रोजगार उत्राखंड में जब आएगा जब छोटे और मिडल साइज बिजनस वालों की मदद होगी रोजगार जब आएगा जब किसानों की रक्षा होगी और किसानों को नई टक टेकनोलेजी का फाइदा दिलवाय दिया जाएगा दो तीन पुंजिय पती को पोटे आएगा जाएगा जाएगा जूआखंड में जब एधा जब एड़ा जैर जब पाइएगा